दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे दुनिया की सबसे गोरी लड़की और इसके गोरेपन के पीछे का राज क्या है, कैसे एक श्राप इस लड़की के लिए वरदान बन गया, और साथ ही साथ आज हम कुछ ऐसे भी facts कवर करेंगे जो आपको जरूर हैरत में डाल सकते हैं। तो देर किस बात की, बिना वक्त गवाए आज की बेहतरीन वीडियो की शुरुआत करते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या आपने कभी ये सोचा है कि शराब की बोतल हमारे यहाँ जितनी महंगी मिलती है उतनी ही गोवा में सस्ती कैसे मिल जाती है, और हर एक स्टेट में शराब की बोतल के प्राइसेस अलग अलग क्यों होते हैं? Don't worry, I will tell you why. शराब पर जीएसटी के बदले वैट टैक्स लगाया जाता है, जो कि हर एक स्टेट में अलग अलग हो सकता है because VAT is state control. और कुछ स्टेट तो शराब पर हाई प्राइसेस भी लगा देते हैं, जैसे कि केरला में शराब पर 250% टैक्स है और कुछ स्टेट तो एक्स्ट्रा ड्यू के टैक्सेस भी लगा देते हैं। इसीलिए मेजोरिटी ऑफ स्टेट का मेजर इनकम ना लिकर यानी शराबी होती है। लेकिन दोस्तों, क्या आप ये बात जानते हैं, इंडिया में शराब पर इतना ज्यादा टैक्स और हाई एमआरपी होने के बावजूद बिना शराबियों की तादाद बढ़ते ही जा रही है। लॉकडाउन में शराबी लोगों का इतना क्रेज दिखा कि लोग रात रात भर जाग कर ना सड़क पर शराब की लाइन में खड़े थे। जी हाँ दोस्तों, और शराब खरीदी भी तो दुगनी कीमत पर। बाय the way दोस्तों, आपके आस पड़ोस में कोई ऐसा शराबी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में उसका नाम जरूर बताना। तो चलो जल्दी से मुझे कमेंट कर कर बता दो। Fact number 2, big news, big news, big news. Elon Musk very popular social media platform Twitter के 9.2% के स्टेक होल्डर बन चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इलॉन मस्क ने ट्विटर के 73.4 मिलियन स्टेक्स खरीद लिए हैं, जिसका वर्थ है $2.89 बिलियन। जैक डोर्सी जो कि ट्विटर के फाउंडर है, उनका ट्विटर में 2.3% ये स्टेक है और वहीं इलॉन मस्क के 9.2% यानी 4 गुना ज्यादा। भाई कुछ समझ रहे हो? जिसके चलते इलॉन मस्क ट्विटर के सबसे बड़े स्टेक होल्डर बन चुके हैं। तो भाई स्वैग हो तो ऐसा, जो चीज ज्यादा यूज कर रहे हो और उसे ही खरीद लो और फिर उसके मालिक के भी मालिक बन जाओ, तो भाई मजा ही आ जाएगा। फैक्ट नंबर 1, अरे वेट बाबा, कहाँ जा रहे हो? आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो तुरंत जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही दुनिया भर के इंटरेस्टिंग न्यूज एंड facts लाते रहते हैं। तो आइए बढ़ते हैं फैक्ट नंबर 1 की तरफ। फैक्ट नंबर 1, दुनिया में तो सब इंसान अलग अलग रंग के होते हैं, कोई काले होते हैं, कोई गोरे तो कोई सांवले। लेकिन क्या आपने दुनिया के सबसे गोरी लड़की को देखा है? नहीं ना? आइए मैं आपको दिखाती हूँ। ये है दुनिया की सबसे गोरी लड़की नास्त्या, जो कि इतनी गोरी है कि इनके सामने अच्छे अच्छे मॉडल भी फेल यानी फीके पड़ जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये एक रशिया की रहने वाली है और अभी इनकी उम्र 30 साल है। और आपको ये जानकर जरूर हैरानी होगी कि ये नेचुरली इतनी ज्यादा गोरी नहीं है और ना ही ये कोई मेकअप मसाज या फिर मेकअप अप्लाई करती है।
दरअसल दोस्तों, इन्हें एक बीमारी है जिसे एल्बिनिज्म डिसऑर्डर कहते हैं और इस बीमारी की वजह से नास्तिया का पूरा शरीर व्हाइट है। फिर चाहे वो इनके बाल हो या बॉडी की स्किन, इन सब के मौजूद नास्तिया की खूबसूरती को देखकर इनके पास कई मॉडलिंग के ऑफर भी आने लगे और आज ये दुनिया के जानी मानी मॉडल्स में से एक है। नास्तिया जिस बीमारी को श्राप मानती थी, आखिर वो बीमारी उसे वरदान साबित हुआ। वैसे दोस्तों, इससे पहले आपको ये fact के बारे में पता था? नहीं ना? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो चलो जल्दी से मुझे कमेंट कर कर बता दो। तो चलिए दोस्तों, इसी नोट पे लेते हैं अलविदा और मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबका शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Till then, bye bye.